आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है आपका, according to the prescribed order of assets in a company's balance sheet dash assets should be shown first of all. ठीक है, जो यहाँ पर क्या बोला है देखिए, कंपनी की Balance Sheet में, ठीक है, कौन सा एसेट आपका फर्स्ट ऑफ ऑल शो करना पड़ता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है आपका non current asset, option B है current assets, option C current investment and option D है आपका लोन्स एंड एडवांसेस। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर पहले जो आते हैं ये आते हैं आपका नॉन करंट एसेट। ठीक है, non current assets, non current assets का मतलब क्या हो गया देखिए यहाँ पर नॉन करंट का मतलब है फिक्स्ड एसेट। ठीक है, फिक्स्ड एसेट्स पहले आते हैं और फिक्स्ड एसेट के अगर फिक्स्ड एसेट के अगर दो टाइप देखें तो यहाँ पर दो टाइप का होता है, जैसे कि हम जानते हैं यहाँ पर टेंजिबल एसेट्स आते हैं। टेंजिबल एसेट्स आपका जो होता है टेंजिबल एसेट्स, जैसे कि हम देखते हैं फर्नीचर, ठीक है, कोई यहाँ पर एग्जाम्पल ले लेते हैं फर्नीचर, जैसे कि हम जानते हैं मशीन कोई, ठीक है, उसका वैल्यू पहले आते हैं यहाँ पर। ठीक है, और भी सारे टेंजिबल एसेट्स होते हैं जैसे कि car, building, land, freehold premises, ये सब tangible current assets, non current asset जैसे कि फिक्स्ड एसेट है, ये फर्स्ट में आते हैं। फिर देखिए जो इंटेंजिबल आपका एसेट्स होता है, इंटेंजिबल वो भी फिक्स्ड एसेट ही होता है, नॉन करंट एसेट्स ही होता है। तो इंटेंजिबल की जो ग्रुप होता है जो कि हम छू नहीं सकते, ठीक है, देख भी नहीं सकते, वो सारे एसेट जैसे कि हम जानते हैं गुडविल जो होता है ये Balance Sheet में आता है, ठीक है, ये ऊपर की तरफ ही आता है, मतलब कि फिक्स्ड एसेट की हेड में आता है। जैसे कि हम जानते हैं पैटेंट, पैटेंट जो होता है ये भी आपका क्या होता है, नॉन करंट एसेट होता है। ठीक है, इंटेंजिबल कॉपीराइट जो हो गया आपका, ट्रेडमार्क जो हो गया, ठीक है, ये सब आता है नॉन करंट एसेट के ग्रुप में। फिर देखिए करंट एसेट्स में क्या क्या आते हैं, उसके बाद देखिए नॉन करंट एसेट, एसेट के बाद क्या होता है, जो भी आपका लॉन्ग टर्म आपका जो भी क्या होता है, लॉन्ग टर्म जो भी एसेट होता है वो यहाँ पर आता है। ठीक है, लॉन्ग टर्म जो भी लोन्स लोन्स वगैरह हो गया, एडवांस हो गया, वो सब यहाँ पर आ जाएगा। फिर आपका आता है क्या, करंट एसेट्स, यहाँ पर आता है क्या, करंट एसेट्स आता है। तो करंट एसेट्स में क्या क्या आते हैं देखिए, करंट एसेट्स में हम लोग जानते हैं cash in hand, cash at bank, inventory, sundry debtors, ये सब आपका आ जाएगा करंट एसेट्स के अंदर। बिल्स रिसीवेबल जैसे कि हम जानते हैं, ठीक है, तो ये सब आ जाएगा आपका करंट एसेट्स। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर पूछा था कि according to the prescribed order of assets in a company's balance sheet, company के Balance Sheet के जो सही ऑर्डर होगा तो वो ऑर्डर होगा आपका कौन सा, फर्स्ट ऑफ ऑल कौन सा एसेट आपको दिखाना पड़ेगा, नॉन करेंट एसेट जो होगी आपका ये पहले दिखाना पड़ेगा। तो ऑप्शन ए जो है ये आपका सही आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।